गुद मॉर्निंग एवरीबडी हम लोग आज 2012 का लॉंग या कहेंगे हम लोग लॉंग अंसर टाइप कोस्टन या सब्जेक्टिव अंसर टाइप कोस्टन का सॉल्यूसन तियार करेंगे टीक है जब आप एक तरफ से देखेंगे 2009 से 2022 तक तो इतना बार रिपीट सब वही कोस्टन बार बार आता है इसलिए आप लोग केरफुल होकर के इसको देखेंगे तो देखेंगे तो देखेंगे कता है डिफाइन दा ओडर आउप डियक्शन और अप डियक्शन और जेनरल एक्सप्रेशन फॉरी स्पेस्पिक डेट कॉंस्टेंट अप लेते ति यह तूटार्जन नाइन में पुछा हुआ है तूटार्जन नाइन का इसमें विडियो देखेंगे तो ओडर आप डियक्शन क्या है देखेंगे और आप डियक्शन क्या है रेट लाव एक्वेशन में कंसेंट्रेशन के पावर के सम को और आप डियक्शन कहा जा का बढ़ अादर यग इसका सम यहां वर रहेंगा तो फ्लस तू तू थिरी कर देंगे हाप रहेगा हाप रहेगा तो फ्लस अफ वन कर देंगे इस तरह से आउडर निकालते हैं इस बहुत बार लिग चुके भी वीडियो में ने मोलेकुल रेक्शन क्या है किसी भी क्यमिकल रियक्शन में रियक्टेंट का जितना मोलेकुल यूज होता है क्या परजेंट रहता है उसको कम लोग मोलेकुल रियक्शन तर्चंट करते है चितो cannot निट्रोजन और यह देता है इसमें एक मुलेकुल यूज वात मुलेकुल रेक्शन निकालते हैं लेकिन यह जो डेरिवेशन है डेरिवेशन 2009 में रिपीट है इसके लिए आप लोग 2009 का इसका screenshot ले लिए ले लिए अब देखिए यह जो दिया है second question यह तो एक एक नंबर का दिफनेशन था एक एक नंबर के दिफनेशन के बाद तीन नंबर का डेरिवेशन पुछता है डेरिवेशन 2009 में पुछा है बार बार रिपीट होते रहेगा question यह जो है 2009 का त्रतीन नंबर कोश्चन है नंबर कोशचन था इसको आप लोग 2009 का वीडियो लॉंग टाइप में देखेंगे यह वह एक्स्प्रेशन के आउबा आँ निकाला हुआ है इसको आप लोग 2009 का वीडियो देख लेंगे इतना करने का जरूरत नहीं है 2009 का वीडियो निकाल के 2009 का वीडियो देख लेंगे यह हो गया फर्स्ट कोस्टन ये 12 नंबर कोस्टन था ये कोस्टन जो था ये को कितना नंबर था 12 नंबर और इसका अब पूछा 12 का और ठीक है 12 का और भी पूछा है 12 का और देखिये क्या क्या है 12 हिन्द था 12 है 12 का और पूछा है ठीक है 12 का और देखिये क्या है 12 का और में पूछा है 12 का और में इसके बदले में दिया रहता है हर लॉंग कोस्टन में और में अथ्वा में दियार आता है तो जो मनक्रे वही बनाए difference between DNA and RNA और में ए में है difference difference between between DNA and RNA RNA और DNA में difference पुछाएं तो बना लिजिए टे बूला हम लो इधर ले लेंगे DNA DNA इधर ले लेंगे RNA ठीक है और थोड़ा लाईन इधर कर देते देखिए difference करना है तो first difference देखिए क्या होता है first difference दोनों का full form लिप सकते हैं इसे deoxyribonucleic acid कहा जाता है इसे deoxyribonucleic acid nucleic acid कहा जाता है इसका full form है इसको इसे ribonucleic nucleic acid वहाँ जाता है ठीक है इसे दोनों का नाम से अलग की dna के dna टेस्ट होता है ने dna genetic material होता है dna genetic material होता है material होता है dna से हम लोग जान जाएंगे अगला generation उसका क्या था ठीक है कुछ virus को छोड करके RNA genetic material नहीं होता है कुछ virus जो बना देता है ने virus वो genetically बनाता है कुछ virus को छोड कर कुछ virus को छोड कर छोड कर RNA RNA genetic material genetic material material नहीं होता है यह genetic material नहीं होता है यह genetic material नहीं है RNA test से नहीं जान पाएंगे किसका बेटा है यह RNA से नहीं पता चलता है थार्ड नमबर DNA में 10 लाक नुक्लियो टाइट्स होता है DNA में जो होता है ना DNA में 10 लाक नुक्लियो टाइट्स होता है RNA में जो है RNA में 12 लाक नुक्लियो टाइट्स होता है RNA में 71 से 12 लाक नुक्लियो टाइट्स होता है ठीक है यह जो पुछाओगा 2 या 3 नमबर का है चार लाक नुक्लियो टीज़ा ज़दा DNA में में डी ओक्सी रिबोज डी ओक्सी राइबोज सुगर प्रजेंट होता है सुगर राता है इसमें जो है राइबोज सुगर राता है RNA में RNA में राइबोज सुगर होता है जार रहता है, उच्छ में लिगे पीजिए, इसका स्क्रीन साउट लेजिए, इसका स्क्रीन साउट लेजिए, देखें, 12 और में, B में है, वाट इज नुकलीक एसीड, नुकलीक एसीड किसे करते हैं, लिविंग सेल का नुकली नुकलियस, इन हरेट करेक्टर को हरेटिकी का जाता है, सेल के, सेल के नुकलियस में परुजेंट पाइसिशिग केoseल दिप्शाय होता जिसे क्रोमो जोंग करते हैं, क्रोमो जोंग प्रोटिन और नुकलीक एसीड्स से रंज बना होता है, नुकलीकी में में मेली ड्लीकी ये लिवित आ कर है आरेने तथा नियने नुकली केसिद का नुकली केसिद नुकली टाइड का लॉंग चर्ण पोलीमर होता है इसे पोली डूकली ताइड भी कहा जाता है यही इसका लिखना था नुकली के शीट पर नुट ठीक है तो ये कर लिजे उसके बाद देखते हैं 13 नमबर इसका इसक्रीन साड़ लिजे अब देखिए इसको मिटाते हैं ठीक है अब देखिए 13 नमबर को सर्ड में अब देखिए 14 नमबर इसका स्कोल्वे रिक्षण नमबर पुछा है 14 नमबर इसका स्कोल्वे रिक्षण नमबर में पुछा है discuss discuss the following discuss the following discuss the following यह पुछा है discuss the following नमबर इसको में लोग करेंगे इसमें first जो है कोल्वे रिक्षण है A में है, कोलवे, कोलवेज रियक्षन, कोलवेज रियक्षन किसको उकाते हैं, तब लोग क्या जामते हैं, सोडियाम फिन ओक्साइड, sodium phenoxide, sodium phenoxide, 427, atmospheric pressure per, 427, atm pressure per, एतियम प्रेशर पर एतियम प्रेशर तथा लिग दिए तथा 400 Kelvin टेमपरेचर पर टेमपरेचर पर सीओ टू से रियक्शन करके सोडियम सोडियम सलेट देता है सोडियम सेलेट देता है सैलेट सैलेट सोड विख्यक ने गजियों अणीयाँ अदेना लेट सोडियम सेलेट सैल यिसेलेट सैलेट देता है ठीक है ईसए एसीडिक Woah उसे नहीं सोडियम सालेट का सोडियम सेली सालेट का लेट का एसिडिक हाइडरोलाइसिस करने पर एसिडिक हाइडरोलाइसिस करने पर करने पर सलिसलिक एसिड प्रापत होता है सलिसलिक एसिड प्रापत होता है इसका में रियक्षन है क्या है सोडियम फिनाउकसाइड सोडियम फिनाउकसाइड एसिड आता नहीं है फिनाउल का रियक्षन करा नहीं होगा यह फिनाउल हुआ फिनाउल का रियक्षन करा दते हैं हम लोग किसे सोडियम फिनाउकसाइड से यह एसिडिक नेचर का होता है फिनाउल तो यह रियक्षन बेस से करेगा बना देगा सोडियम फिनाउकसाइड यह O-N-A आ गया, इसको बोलते है, sodium phenoxide, sodium phenoxide बना, अब यह करेगा CO2 से के साथ reaction, condition है, 4 to 7 ATM pressure, ठीक है, 4 to 7 ATM pressure, और 400 Kelvin temperature, तब यह बन जाता है, sodium, यह बन जाएगा, sodium, यह बन गया, ठीक है, sodium salicylate, sodium salicylate, बन गया, ठीक है, अब यह जब hydrolysis कर देता है, इसका, यह बन जाता है, salicylic acid, क्या बन जाता है, salicylic acid, यह आइसी को पर सकते हैं, to hydroxy benzoic acid, ठीक है, यही है, कोलवे reaction, बी में पुछा है, उर्ज रियक्शन, यही पहले, डिसकस किये हुए, नहीं, इसका, जल्दी screenshot लीजिए, इसमें क्या है, sodium phenoxide, carbon dioxide से, इतना condition, लेकिन लिखना परेगा, इसमें, 4-7 atmospheric pressure, और 400 Kelvin, temperature पर रियक्शन करके, sodium salicylate देता है, उसका acidic hydrolysis करते है, तब वो, यह acidic hydrolysis करते है, तो salicylic acid प्राप्त होता है, यह कोलवे अब देखिए, दूसरा पुछाया, और करवाईले मिन देखिए, तो, सब पले भी लिखे हुए है, बहुत बार, एक ही चीज बार बार लिखना परता है, इस टाइप में, जो, question का जवाब देने जोए है न, एक ही चीज बार बार लिखना परता है, लिखिए, ओर्ज reaction, ओर्ज reaction, ओर्ज reaction किसको कहता है, alkyl-halide, sodium metal से, सोडिया मेटल से ड्राइधर मीडियम में ड्राइधर मीडियम में रियक्षन करके रियक्षन करके हाईयर एलकें देता है हाईयर एलकें देता है यह है उज रियक्षन जिसे आर एक्स लेते हैं एने लेते हैं सोडियम मेटल बीच में फिर एक्स आर यह टू एने एक्स निकल जाता है यहाँ पर ड्राइधर मीडियम हुआ ड्राइधर मीडियम में यह क्या करता है आर एंड हो जाता है आर आर प्लस टू एने एक्स आगिया ठीक है इसका एक्जांपूल भी लिए सकते हैं महां लिजे इथाइल को राइड लिए इथाइल को राइड लिए दो सोडियम मेटल इथाइल को राइड यह इथाइल को राइड निकल गया इसे ट्राइधर मीडियम है ड्राइधर मीडियम है तो यह क्या मन जाएगा ब्यूतेन मन जाएगा इन ब्यूतेन प्लस टू एने सी अल इसी को करते हैं उर्ज रियक्शन इसा पर लिखे हुए है पले भी करवाईल एमीन रियक्शन देखिए शी नंबर में पुछा है यही सब बार बार रेपीट करता है सब एदम कंठेस्ट रहना ची करवाईल करवाईल एमीन उर्ज यह स प्रवे केनी जारो एल्डाओल करवाईल एमीन रियक्शन क्या है प्राइमरी एमीन एलिफैटीक हो या एरोमेटीक प्राइमरी एमीन ऐलिफैटीक या एरोमेटिक क्लोरोटाइटीक प्राइब कूलो फॉर्म दक्राइब क्लोरोटाइब क्योडोषकश कये साथ के औशकर क्योडोफ़्क wonderfully क्ये साथ हीट करने पर हीट करने पर आफेंसिव इसमेल आइसोशाइनाइड का आइसोशाइनाइड का आफेंसिव इसमेल देता है आफेंसिव इसमेल देता है इसे एक करवाईल एमेन रियक्शन कहा जाता है इसे करवाईल एमेन रियक्शन कहा जाता है कहा जाता है ठीक है तो देखिए वह भी लेजिए प्रेम्री एमेन होना चीह सिर्फ यह वाई एलिफेटिक क्लोरो फार्म क्लोरो फार्म क्यों प्रेम्राइज के साथ हीट कर दिजिये ठीक है हीट कर दिजिये गाति यह क्या बज़ है इथाइल आइसो से नाइड इथाइल आइसो से नाइड प्लस थरी के सियाल प्लस थरी फार्म इंछ थरी शखने फिजिये ताइल हां एच्टो तिका है इसको प्रेइल इतायल जाइल एक हां प्रेंड क्या अवान डिग्री एमिन वन डिग्री एमिन है वं डिडी एमिन के मिल ले लेजिए यह है एनिलीन, एनिलीन, यह भी करेगा क्लोरोफार्म और के वज के साथ हीट का साइन दे दीजिए, तो हीट कर देंगे इसको तो बन जाएगा फिनाईल आइसुरसाइनाईट, क्या बन जाएगा? प्रिणाईल आइसुरसाइनाईट बन जाएगा, प्लस ठीकैसिल सब रिक्शन एक ही होता है, इसको पर अगया फिनाईल आइसुरसाइनाईट, पिनाईल आइसुरसाइनाईट, ठीक है? यह है, फोर्टीन नमबर को स्न गई था, अब देखिए, फिप्टीन नमबर, फिप्टीन नंबर कोश्चन पुछा है इसको मिटा दें अब देखिए फिप्टीन नंबर कोश्चन 15 नंबर कोश्चन 15 नंबर कोश्चन कता है हाईज अल्मुनियम एक्टेट फ्रूम वक्षाइड ओर हाईज hu is almonium, aluminum, extracted from, extracted from bauxite ore, bauxite ore, okay? How is aluminium extracted from bauxite ore? discuss principle, discuss principle, principle involved in it, involved in it. How does react with conch estrosopor? How does how does react with conch estrosopor? conch estrosopor, okay? this is the question. S2SO4 is the extraction of aluminium, okay? okay? So, understand. Now let's read the aluminium extraction of bauxite ore. se, aluminium, aluminium ka extraction, extraction, bauxite ore se, bauxite ore se. aluminium oxide, bauxite ore se. how do we do? see. aluminium oxide, bauxite ore in impurity. ke rup mein, aluminium bauxite ore me, bauxite ore me, impurity ke rup mein, impurity ke rup mein, iron oxide, iron oxide, iron oxide, si o2, tathha ti o2 titanium oxide present rata hai, present, present rata hai. अब इसमें अब इसमें हम लोग क्या करते है? सॉल्यूशन डाला जाता है. जब इन्य अवज का सॉल्यूशन डालिएगा, टिका है? तो aluminium, तो aluminium emphotric nature का होता है? तो aluminium के aluminium के emphotric nature के कारण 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 NaOH में dissolve होकर dissolve हो जाता है. aluminium के aluminium aluminium के emphotric nature के कारण NaOH में NaOH में bauxite और NaOH में bauxite और dissolve होकर dissolve होकर sodium illuminate बनाता है sodium illuminate बना देता है बना देता है ठीक है? sodium illuminate बना देता है और तो कोई reaction करता नहीं है sodium illuminate का formation करता है और तथा undissolved undissolved impurity को undissolved impurity को छान कर filter करके अलग कर लिया जाता है अलग कर लिया जाता है ठीक है? क्या करता है? बॉक्साइट और में इंपुरिटी करेप में F2O3 SiO2 TiO2 परजेंट रहता है इसमें NaOH का solution डला जाता है तो अलमुनियम का इंपुरिट नेचर के एकारण NaOH में बॉक्साइट ओर डिजॉल्व होकर sodium illuminate बना देता है तथा undissolved impurity को filter करके अलग कर लेते हैं तो किसे होगा? देखिए इक्मिशन लिखना पर लेगा chemistry में अलमुनियम मॉक्साइड यही मॉक्साइट ओर है 2H2O यह NaOH के साथ रियक्शन करेगा क्या बना देगा? 2 Na Al O2 plus 3H2O बना दिया अब sodium illuminate का hydrolysis करने पर sodium illuminate को छाल लिए solution मिल गया sodium illuminate minute का hydrolysis करने पर का hydrolysis करने पर क्या मिलता है? Almonium hydroxide का Almonium hydroxide का precipitate प्राप्त होता है Almonium hydroxide का P P T प्राप्त होता है देखते हैं equation मना के Na Al O2 Al O2 plus water ये बन जाता है Almonium hydroxide ठीक है? plus sodium hydroxide sodium hydroxide sodium hydroxide हो गया हो गया balance है balance है यही P P T के रूप में मिलता है तो इसको लिखिये पले काई तो बड़ा है अभी तो इसका एक पार्ट भी ले हुआ है हो गया हो गया अब दिखिए उसके बाद क्या करते हैं Almonium hydroxide को heat करते है मिटा रहे यह तक पले लिखिये उसके बाद क्या करते हैं 15 नमबर है अब देखिए अब देखिए आस मिताते हैं तम नीचे कुछ रहना चीए तम नो उससे लिंक जो रहे हैं अभी तक हम लोग को Almonium hydroxide प्राप्त हो गया ठीक है Almonium hydroxide प्राप्त हुआ तो Almonium hydroxide को heat कर लेते हैं प्राप्त हो गया यह प्राप्त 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 हो गया सुखा लेते हैं Almonium hydroxide को heat करने पर heat करने पर Al2O3 Al2O3 प्राप्त हो गया तिसको एक्वेशन देखे Almonium hydroxide बन गया heat कर दिये Al2O3 प्लस वाट इस्टे निकल गया ठीक है इस्टे वाटर निकल गया अब Almonium hydroxide का melting point बहुत हाय होता है अब देखिए यह aluminum मेल गया Al2O3 का melting point melting point 250 degree centigrade होता है 250 degree centigrade होता है होता है इसका fusion temperature कम करने के लिए इसका क्या करते है fusion temperature कम करने के लिए कम fusion temperature करने के लिए fusion temperature कम करने के लिए क्रायो लाइट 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 का फर्मूला भी पूशता है याद रखिएगा एने थिरी पले भी लिखे हैं बहुत बाद एने थिरी एल एप शिक्स प्लस सीए अपटू इसमें क्रायो लाइट मिलाया जाता है मिलाया जाता है जिससे जिससे इसका मेल्टिंग टेम्परेचर जिससे इसका मेल्टिंग टेम्परेचर मेल्टिंग टेम्परेचर कितना पहुच गया है मेलटीं मेथे मेर्ट आप आप जी टेंपरेचर साह्न्म आता ही mo तेंपरेचर साहरें न्युज मों आता होजाता है आता है च अटार बुर्व प्रात्त करना बहुति दीपकल्थ होते हैं लह ने इता सारे नोस हो गया, हो जाता है, क्रायो लाइट डालने से इसका कंडुक्टिविटी भी इनक्रीज हो जाता है, क्राइव लाइड डालने से इसका कंड़क्टिवीटी कंड़क्टिवीटी भी इंक्रीज हो जाता है इंक्रीज हो जाता है कंड़क्टिवीटी भी इंक्रीज हो गया इसके बाद इसके बाद बाद एलक्ट्रोलाइटिक रिड़क्शन करके इसके बाद इसका एलक्ट्रोलाइटिक एलक्ट्रोलाइटिक रिड़क्शन किया जाता है अग्या अग्या जाता है तो एलक्ट्रोलाइटिक डिड़क्शन में कई थोड़ कार्बन लाइनिंग इसके लिए इसके लिए क्या करते हैं कार्बन लाइनिंग का कार्बन लाइनिंग लाइनिंग का कै थोड़ कै थोड़ तथा तथा इसके रफाइड का तथा ग्रेफाइड का ग्रेफाइड का इनोड बना लिया जाता है ग्रेफाइड का इनोड बना लिया जाता है बना लिया जाता है ठीक है? तो अल्मुनियम अउक्साइड का इलक्तो लाइसस की है एलक्तो लाइसस तो इससे जो है सादे नोच्टो डिटीरेट पर कर रहे तो इससे हमको अल्मुनियम मिला फॉर अल्मुनियम प्लस त्री ऑटू बाहर हो जाएगा? एलमुनियम प्राप्त हुआ है यह जो है 99.8% प्यूर होता है ठीक है तो एलक्टोलाइटिक रिडक्शन करके 99.8% तो प्यूर प्राप्त कर लिए लेकिन और प्यूरेटी के लिए देखें यहां तक लिख लिजे लेली जी स्क्रीन सॉट हो गया होगा आप दिखिए यतना परसेंट प्यूर जब प्राप्त कर लिए इसके बाद इसका अलक्टोलाइटिक रिफाइडिंग करते हैं इसके बाद इसके बाद यह इंप्यूरिटी इसमें प्रजेंट है इसके बाद इंप्यूर इसके बाद इसके बाद इलक्टोलाइटिक रिफाइड इसके बाद इलक्टोलाइटिक रिफाइडिंग क्या जाता है ठीक है इलक्टोलाइटिक रिफाइडिंग में क्या करते है एक बात बनाते ह्या इसमें इंप्यूर मेटल ले लिए प्यूर मेटल यह इंप्यूर है इंप्योर का इनोड बनाते है इदारे से करनक्षन कर दिए फिर ठीक है यह है यहां पर गंदला चीज बट जाएगा, इसका सल्यूसन लेलते हैं, तो देखिए, कैसे करते हैं अब इसका, इसके लिए, इसके लिए, इंप्योर अल्मुनियम का अनोर्ड, इंप्योर अल्मुनियम का अनोर्ड, तथा प्योर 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 अल्मुनियम का अनोर्ड, तथा प Aluminium का कैथोड का कैथोड बनाकर कैथोड बनाकर 99.98% प्योर अलवुनिंएम प्योरसमुनियम प्राप्त किया जाता थै रहा प्राप्त किया जाता है ठीके है इसमें क्या किये हम लोग इसमें कोई भी यह एनोड है लिए निएयों क्या है कर से देखिए इसमें अधीज फ्री अर्ड में पर्जो नेट रहता आइड offshore diesel का इसमें अश डालते हैं तो अल्मुनियों अक्साइड क्या था है cute box site वाग्ण हो जाता है उसको चान करके इन्पुरीटि क्या है पिर वह उसका है करते हैं तुम एडिमनायाच्ट का प्रेसिपिटेट प्राथ प्राथ कोता था उसको एड करके अल्मुनियम उक्सईड प्राथ कर लिए अल्मुनियम उक्साइड का फिर झालक्ट नेक्ट्रोलाइटिक रिडेक्शन करके अम लोग 99.8% प्राथ कर लिए उसमें पुरेटी आ question है, How does react with conch S2SO4? Talmudium johin, Aluminium, Sulfuric Acid से reaction करके, Sulfuric Acid से reaction करके, Hydrogen Gaze देता है, Hydrogen Gaze देता है, देता है, तो Aluminium S2SO4 से reaction करेगा, यह बनाता है, Aluminium Sulfuric Acid Plus 3Sulfuric Acid 3H2 निकल जाएगा, यह हुए है इसका reaction, तो extraction of pulmonium, अब कहीं पर भी पुछा है, बड़ा होई जाता है न, यह बार-बार हम लोग, अब 15 का example देते हैं, 12 में पुछा हुआ है, ठीक है, अब इसका देखिया, और पुछा है, और में पुछा है इसका, अब इसको मिटा दे, पुछा है, और में पुछा है, इतना बड़ा कोई लिखेगा है, यह बड़ा चीज नहीं है, अराम यह था, याद रखना है खली, पुछा है नहीं, तो अब देखिये, इसका 15 का और, 15 नमबर क्वेस्टन का, और में पुछा है, पास्ठो रिजनिंग, और में क्या पुछा है देखिये, 15 का और, और में पुछा है, अकाउंट फार दा फॉलोईंग, अकाउंट फार दा फॉलोईंग, ठीक है, पहला काता है, PCL-5 known, but NCL-5 not known, काता है, PCL-5 is known, known, but NCL-5 not known, not known, ठीक है, वाई, ठीक है, ठीक है, 15 होता इतुम की नंबर, इसका जब ऐलग्ट उनिक है, इस रग फ्कश जब एलग्टो निक है, भी उग है, ठीक है, तो गराउंड इस्टेट में इसका जो लिखते हैं, ग्राउंड इस््टेट में, यह क्या है, three s में दो एलक्ट्रोन, three p में एक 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 ऐक एक ऐक अपर्ट्रोन परजेंट यह PCL 3 भी बनाईगा excited state में क्या होता है excited state में यह 3S का एक electron जम्ड करके इस में چला जاتा है 3D में चला ज़ता है इसका D तो vacant है 3 серд cell में दी vacant पढ़ा हुआ है एक्साइटेट कंडिशन में इसमें एक एलक्टोन चला गया, फाइव अन पेड़ एलक्टोन हो गया, यह PCL 5 भी बनाई गया, ठीक है, इसको लिखाएंगे, पास्पोरस, पास्पोरस, ग्राउंड स्टेट में, पास्पोरस के, पास्पोरस ग्राउंड स्टेट में लिखेंगे, पास्पोरस के, पास्पोरस ग्राउंड स्टेट में लिखेंगे, पास्पोरस के, पास्पोरस के, ग्राउन्ड स्टेट में, तीन अनपेर्ड एलक्ट्रॉन, तीन अनपेर्ड एलक्ट्रॉन परजेंट रहता है, परजेंट रहता है, इसलिए यह PCL3 भी बनाता है, इसलिए यह ग्राउन्ड स्टेट में, यह इसलिए फास्फोरस लिए, फास्फोरस ग्राउन्ड स्टेट में, अग्राउन्ड स्टेट में, PCL3 का फॉर्मेशन करता है, PCL3 का फॉर्मेशन करता है, करता है, ठीक है, अब देखिए, जबकी, जबकी, बनाताता है, एक्सितेड सेचमे, एक्सितेड सेचमे, एक्सितेड सेचमे, फॉर्मेशन्ड सिएंडbestेट में, परजेंट रहता है, इसलिए यह PCL5 का भी फॉर्मेशन करता है, फॉर्मेशन करता है, ठीक है, जबकि नेट्रोजन के कैस में, नेट्रोजन के केस में, केस में क्या हता है, नेट्रोजन का स्यवन होता है, 1s2, 2s2, 2p3 नेट्रूजन के केस में यही तीन अन्पेयर्ड एलक्ट्रोन रहा एक्साइटेड इस्टेट में होगा नहीं इसमें यह पेयर्ड ही है जबकि नेट्रूजन के केस में केस में तीन ग्राउन्ड तीन अन्पेयर्ड एलक्ट्रोन अन्पेयर्ड एलक्ट्रोन परजेंट होता है परजेंट होता है इसमें 2D पॉसेबूल नहीं है इसमें 2D पॉसेबूल नहीं होता है इसलिए नाइट्रोजन सिर्फ इसलिए नाइट्रोजन सिर्फ नाइट्रोजन करता है इसलिए नाइट्रोजन करता है इसलिए नाइट्रोजन इसलिए नाइट्रोजन नहीं कर पाता है इसलिए नाइट्रोजन इसलिए के किया करता है एंपैर्ड एलक्तोन जो नंक्रोजन में भाग लेता तो इसमें एकसायट्यट्ड इस्टेट में पॉंच नंपैर्ड है 3S 3P 3D POSSIBUL यह एकसायट्यट्ड इस्टेट ने PCL5 बनायता है लेकिन इसमें तो 2D POSSIBUL नहीं है इसलिए ये NCl3 का सिर्फ फर्मेशन करता है, NCl5 का फर्मेशन नहीं कर पाता है, यहाँ पर क्लोरीन में भी एक अंपर डेलक्टोन होता है, इसका 3P में देखता है, इसमें एक अंपर्ड है, एक अंपर्ड यही इसके पौचों के साथ रियक्शन करता है, ठीक है, यह नहीं बना पाता है, इसका स्क्रीन सॉट लिजे, यह बहुत इंपर्टेंट है, बहुत बार पुछा है, लिजे जल दी इसका स्क्रीन सॉट, अब देखे, अब फिर दुसरा काता है, बी नमबर, सब यक एक नमबर काता लिखना, इतमाम तो डिसकस भी नहीं करना है, देखे, लेकिन जानिएगा तो वह अपने सॉट हो जागा है, यह अम सनल में, क्यदक्ट प्लॉरीं सो अवली वन oxygenation सेथ, अब भ्लॉरीं सो वनी only one oxidation state, oxidation state, but rest of the halogen, but rest of the, rest of the halogen shows different oxidation states, different oxidation, oxidation state, okay, that is reason to form? Fluorine, fluorine's electronic confinition, what's happening? one S-two, two S-two, two P, nine, हो गया, 2P5 है, तो 2D तो बेकेंट ही नहीं है, इसमें जो है, इसमें 2D बेकेंट नहीं है, फ्लोरीन में शिर्फ एक और्विटल हाथ फिल्ट है, इसमें क्या है, इसमें शिर्फ एक और्वाइटल, एक और्वाइटल, हाफ फिल्ट है, इसमें सिर्फ क्या है, हाफ फिल्ट है, इसमें 2D पॉसेबूल नहीं है, इसमें 2D पॉसेबूल नहीं है, इसमें 2D पॉसेबूल नहीं है, और अधर हेलोजन में जबकी जबकी अधर हेलोजन में जबकी अधर हेलोजन में क्या है जबकी अधर हेलोजन में डी और्बिटल पॉसेबूल है अब यह 3D तो बैकेंट है इसका दो एलक्टोन इसे है इसका इसे है लेकिन इसमें 3D बैकेंट पड़ा हुआ है 3D बैकेंट है 3S, 3P, 3D पॉसेबूल है नहीं, 3D पॉसेबूल है कुलोरीन के केस में 3D बैकेंट है जोकि अधर हेलोजन में 3D पॉसेबूल है इसलिए अब यहां पर क्या होगा अनपेर्ड एलक्टोन हो जाएगा एक्साइट कंडिशन में तो बैरियबूल बैलेंस ही सो करता है इसलिए शर्फ फ्लोरीन, फ्लोरीन, one oxygenation state इसमें क्या है? जुम्ठ कर सकता है अनपेर्ड हो सकता है एक्साइट कंडिशन में इसलिए शर्फ फ्लोरीन क्या होता है सिर्फ फ्लॉरीन, वन उक्सिडेशन, उक्सिडेशन, इस्टेट, सू करता है, सू करता है, जब की, जब की अदर है लोजन, अदर है लोजन, क्या करता है, इस्टेशन, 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 इस क्या कही है, फ्लोरीन में 2D possible नहीं है, जबकि अधर ऐलोजन में 2D possible है, नहीं, इसलिए इसमें D orbital vacant होने क्या होता है, इस variable oxidation state तो करेगा, variable oxidation state ही तो हो गया, different oxidation state, तो हो गया, different oxidation state, तो हो गया, स्काइ स्क्रीन शॉट लीजे जल्दी हो गया देखें C नम्बर C number में पुछाए, H 2 O is liquid, but H 2 S is gas wire. H 2 O is liquid, but H 2 O is gas wire. देखें, H 2 O में intermolecular hydrogen bond present होता है. अब इसको दाने पर होता है. H 2 में intermolecular hydrogen bond hydrogen bond, hydrogen bond, bond present होता है, present होता है, होता है, जबकि, जबकि H 2 S में hydrogen bond, hydrogen bond present नहीं होता है, नहीं होता है, इसलिए H 2 O liquid है, इसलिए H 2 O liquid है, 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 दी नम्मर में देखें, क्या पुछा है, है, noble gases are monoatomic in nature, noble gases are monoatomic in nature, why, है, one way to make in nature, why, this, क्या लिखेंगा इसका, noble gases जो होता है, helium neon argon, high stability होता है, noble gases, noble gases helium neon argon krypton का high stability होने के कारण, होने के कारण, noble gases का high stability होने के कारण, कारण दुसरे के साथ दुसरे के साथ बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं करता है नहीं करता है नहीं करता है और हमेशा मोनो एटोमिक फ्री स्टेट में इस टेट में मेराता है नोबुल गैस हिलियम नी अनारगन क्रिप्टन का हाई स्टेबिलिटी होने कारण दुसरे के साथ बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं हो पता है नहीं हो पता है और हमेशा मोनो एटोमिक फ्री स्टेट में राता है नोबुल गैस का हिलियम को छोड़ कर हिलियम को छोड़ कर सभी नोबुल गैस नोबुल गैस के और टर्मास्ट और्वीट में और्वीट में इट इलक्ट्रोल परजेंट राता है इसलिए यह ज्यादा इस्टेबुल होता है इसलिए यह ज्यादा इस्टेबुल होता है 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 हो गया इसका इसके इसाउट हो गया होगा अब देखे इन नंबर इन नंबर में पुछा है सब रिजनी यह सब ठीक से केरफुल होके पर यह गा बड़ी पुछता है यह सब हर बार पुछेगा इधर से उधर कभी इसमें कभी शाट में कभी लॉंग में कहीं भी इसके इस निंग दे देगा बीचिंग अफ फ्लावर इन नंबर है बीचिंग अफ फ्लावर बीच्लोरीन इज बीच्लोरीन इज पर्मानेंट इस पर्मानेंट इड़िके बाट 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 इसोटन इस तम्रारी यगा इस तम्री यगाँगे अच्छिका इस तम्रारी यगा इस तम्रारी यगा इस, कहता है बिलीचिंग एक्षन जो होता है कुलोरीन का फ्लावर बाय कुलोरीन के साथ जो होगा वो पर्मनेंट होता है लेकिन आसो टू के साथ होता है टेम्परूरी होता है क्यों तो देखिए मौइस्चर के साथ मौइस्चर के साथ सी अल टू रियक्षन करके रियक्षन करके अक्षी डाइजिंग मौइस्चर के साथ सी अल टू रियक्षन करके अक्षी डाइजिंग एजेंट के रूप में काम करता है अक्षी डाइजिंग एजेंट के रूप में के रूप में काम करता है ठीक है तो यह मौइस्चर हैस्टू हुआ प्लस सी अल टू यह मिलता है तो एच सी अल प्लस एच सी अल ओ देता है यह तूट जाता है एच सी अल प्लस निसेंट ऑक्षीजन में ठीक है यह क्या होगया एच सी अल अनिस्टेबूल होता है यह तूट जाता है यह जो हता है अनिस्टेबूल है अनिस्टेबूल है अब निसेंट ऑक्षीजन Colored Compound Colored Compound Plus Nescent Oxygen यह क्या कर देता है? Colorless बनाता है Colorless Compound Colorless Compound Colorless Compound का फर्मिशन कर दिया इसका Bleaching Action Permanent होता है इसका Bleaching Action Bleaching Action Permanent होता है Nant होता है जबकी SO2 जो है मौस्चर के साथ जबकी SO2 मौस्चर के साथ के साथ Reaction करके करके Nescent Hydrogen देता है Nescent Hydrogen Hydrogen देता है यह किसे देता है? SO2 प्लस H2O ठीक है बन जाता है H2SO4 H2SO4 बन गया प्लस 2H यह Nescent Hydrogen दिया ठीक है? यह Colored Compound Colored Compound प्लस Hydrogen यह बना देगा Colorless Compound Colorless Compound Colorless तो हो गया लेकिन इत्मोस्फेर में Oxygen रने कारण यह क्या हो जाता है? Oxidize हो जाता है फिर Colorless Compound का का फॉर्मेशन Colorless Compound बनाता है लेकिन लेकिन एट्मोस्फेर में एट्मोस्फेर में एट्मोस्फेर में लाज इमोंड में है ऐसाइं माय से 15 betweencraft है तो define का generator क्या होता है संबरि कि कालर्ट कंपाउंड निसे यह सिंट करें कि क्रड़ेस कंपाउंड बनाता है लेकिन यह अत्मोस्फेर में इसको केरफूली परियेगा इसको सन का बहुत जगे यूज होगा इसलिए जब तक केरफूली नहीं परियेगा तो यह आपका बनेगा नहीं ठीका है लॉग कोशन टाइप अंसर हो गया लॉग अंसर टाइप कोशन